ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है कुम्भराशी वालो हो जाओ तैयार क्योंकि अब आपको भगवान शिरहरी विश्णूजी और मालक्षमी के असरवास से पांच जनवरी से ग्यारा जनवरी यानिक इन साथ दिनों में बहुत बड़ी खुसकबरी मिलने वाली है जादोस्तो आपको बता दें भगवान शिरहरी विश्णूजी और मालक्षमी के असरवास से पांच जनवरी से ग्यारा जनवरी याने कि इन साथ दिनों में बन रहे धनलक्षमी प्राप्ति योग, गुरू पुस्प अमरत योग, सरवाद शिद्धी योग और दो राज योग में इन साथ दिनों में आपकी किसमत चमक जाएगी जा दोस्तो यूँ कहें कि इन साथ दिनों में बिना मेहनत के आपको फल मिलेगा, जा दोस्तो इन साथ दिनों में आपको मोका ही मोका मिलने वाला है, दुनिया वालों की बोलती बंद हो जाएगी, जा दोस्तो आपको बता दें, भगवान से रिविशनों जी और मालक्षमी कि पांच जनवरी से ग्यारा जनवरी यानिकिने साथ दिनों का समय बहुती महत बपूर्ण और बहुती भाग्या साली समय साबित होने वाला है। यानिकिने साथ दिनों के सम्कून और शटीक रासी फलक के बारे में बताने वाले हैं। दिनों का यह महत बपूर्ण समय दोस्तों यह समय भग्या आपके पक्ष में हैं। कोई राजनितिक उपलब्दी आपको प्राप्त हो सकती है जिससे समाज में आपका रुतुबा बढ़ेगा। साथ ही आए में भी वरद्धी होगी सगे संबंदियों का सयोग भी आपको आगे बढ़ने में मदद करेगा। साथ साथ यह समय कोई नजदी की महतपपूर यत्रा संपन हो सकती है तथा मनोरंजन संबंदी भी कुछ योजनाएं बनेंगी जिससे मन आपका बहुती प्रफुलित रहेगा। अगर प्रॉपर्टी खरीदने संबंदित कोई योजना बन रही है तो पहले उसका वास्तु आदी द्वारा परिक्षण आप अवश्य करवाले जदोस्तू। अगर आप कुछ समय से इस्थान परिवर्तन की योजना बना रहे हैं या किसी प्रॉपर्टी से संबंदित कार्य करने से पहले उस पर दोबारा विचार विमर्स अवश्य कर लें आपको इस समय अवश्य ही सफलत अप्राप्त होगी संतान की तरफ से भी कोई सुब समाचा कशार मिलने से इस समय घर में खुश नुबां माहुल रहेगा दोस्तों साथी साथ यह समय आप अपने व्यक्तिगत मांमलों को किसी के समक्स शेयर ना करें गुपत रूप से कार्य करने पर आपको अवश्य ही सफलत अप्राप्त होगी दोस्तों साति सात यह वह समय होगा जब कहीं से आपको कोई सुब समाचार भी प्राप्त हो सकता है बड़े बुजर्गों का अशिरवाद आपके लिए तरक्की के नए मार्ग खोलेगा जब दोस्तों साति सात यह समय परिष्टितियां आपके पक्स में हैं जिस काम के ना होने का आपको डर लग रहा था वह अब बड़ी असानी से और आपके मनों अनुकूल तरीके से हल हो जाएगा नवीन वस्त्र आबूशन जैसी चीजे खरीदने की भी अब योजनाई बनेंगी दोस्तों साति सात यह समय अगर आप घर में कोई सुधार संबंदित योजनाई बना रहे हैं तो ग्रह अस्तितियां बता रही हैं कि वास्तों संबंदित नियमों का पालन करना आपके लिए लाबदायक तता सोबाग्य शाली रहेगा बच्चे पढ़ाय के प्रती पूरी तरह से एकागर चित रहेंगे दोस्तों साति सात यह समय कभी कभी जादा सोचने की वज़े से तनाव आ सकता है आपकी कारे छमता को भी प्रभाबित कर सकता है और कुछ महत प्रमून कारे भी हाथ से निकल सकते हैं इस बात का ध्यान रखें साथ ही अपने भाईयों के साथ संबंद मधूर बना कर रखें घर की मरमत और रख रखाव संबंदित कारों में खर्चा बहुत जादा बढ़ सकता है जिससे आपका बजट गण बढ़ा भी जाएगा इसलिए सावधान रहें क्योंकि इस चिंता का असर आपके सुकून और नीन पर भी पढ़ सकता है दोस्तो साथ साथ इस बात का भी आपको ध्यान रखने की आवश सकता है कि आपके रुत्बे का कोई नाजाद फायदा भी उठा सकता है जिसकी वज़े से आपकी मान हानी भी हो सकती है आपकी छबी को भी काफी नुकसान पहुंच सकता है छबी को आप साफ सुत्रा बना कर रखें यह आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा दोस्तो साथ साथ यह समय किसी भी काम को करने में बहुती आपको समझदारी से काम करने की आवश सकता है अन्यथा वाद विवाद खड़ा हो सकता है साथ ही पुलिस थाने वगयरा के भी चक्कर लग सकते हैं किसी बहरी व्यक्थि की बातों में ना आकर अपने निर्ने को ही आप सरवो परी रखें दोस्तो साथि साथ किसी संबंदी रिष्टेदार से किसी प्रकार की कहा सुनी हो सकती है आपके कोई जिद आप से संबंद को खराब कर सकती है अथे अपने वैवार में लची लापन रखें साथ ही अपने खर्चों को भी शयमित रखें दोस्तों इस बात का भी आपको ध्यान रखने के आवशक्ता है कि कोई भी काम करने से पहले सब पहलू ओपर सोच विचार करके योजना बनाएं बाद में उसे आ आप पून करें इससे आपको अवश्य ही लाब होगा और आपके लिए ऐसा करना हित्तकारी रहेगा दोस्तों बात अगर आपकी लव लाइफ के की जाए तो यह समय आप अपने कार्रे में जीवन साती की सला लेना आपके लिए लावदायक रहेगा इससे आपसी संबंदों में मधूर्त आएगी साथ ही प्रेम संबंदों में भी प्रगड़ता बढ़ेगी संतान के केरियर संबंदी सुब सवाचार मिलने से इस समय घर में खुशनुमा माहौल वनेगा पती-पत्नी अपने बच्चे की इस उपलब्दी से अपनी परवरिस पर गर्व करेंगे साथ यह समय आपकी उपलब्दियों की वज़े से परिवार में लोग बहुती खुसी महसूस करेंगे आपकी प्रसंसा वे आदर भी उनके मन में बढ़ेगा प्रेम संबंदों में मधूर्त बनी रहेगी जीवन साथी का आपके प्रती भवनात्मक लगाव आपसी संबंदों में और अधिक मजबूती लाएगा दोस्तों साथ साथ यह समय पती पतनी के बीच किसी छोटी सी बात को लेकर मतबेद हो सकता है परन्तु जल्द ही सब कुछ अच्छा हो जाएगा दूसरों से जादा उमीद रखने की बजाए अपने स्वेभाब को ही बदलें आपके लिए अ जजर रखना आपके लिए अति आवशक है ध्यान रखें कि सब के साथ संबंद उचित वे दोस्ताना बने रहे जादा टोकाटाकी की वज़े से स्टाफ परेशानी महसूस कर सकता है दोस्तों साथ साथ यह समय नोकरी पेसा लोगों के लिए बहुती अच्छ रहेगा नोकर करने पर कोई प्रोमोशन भी मिल सकता है वेवसाइक इस तल पर भी सभी प्रकार के काम सुचारों रूप से चलते रहेंगे योजनाओं को हर किसी के समक्ष आप जाहिर ना होने दें अर्थात उसे गुपत ही रखें अन्नता कोई इसका फायदा उठा सकता है दोस्तों साथ साथ यह समय एक्सपोर्ट इंपोर्ट से जोड़े व्यवसायों में सफल तापराप्द होगी व्यवसाय में आसपास के लोगों से प्रतिस प्रदा में आपको जीत हांसिल होगी इसलिए महनत से आप ना घबराएं नोकरी में टारगेट हांसिल होने से बौस वे उच्छ अ इस समय सुचारों रूप से होते जाएंगे नोकरी पेसा व्यक्तियों को कोई उपलब्दी मिलने के भी अब अनेको योग बन रहे हैं। दोस्तों साथ साथ यह समय नौकरी पेशा व्यक्ति अपने कार्रों को अत्यादिक ध्यान पूर्व करें क्योंकि कोई गल्ती की वज़े से अधिकारी वर्ग आप से नाराज भी हो सकते हैं परंतु व्यवसाई की गतिविदियां सुचार रूप से चलती रहेंगी मसीनरी आदी से जुड़े व्यवसाई लाबदायक इस्तिती में रहेंगे कोई सुब व्य महत्पपून या त्राइबी यह समय संपन हो सकती हैं जो आपके लिए बहुती फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो बात अगर आपके स्वास्तिकी की जाए तो यह समय गले में दर्द वे खासी जुखाम जैसी इस्तितियां रह सकती हैं लापरवाही आप बिलकुल ना करें तुरंत इसका इलाज लें दोस्तो साथिसाथ यह समय वायू विकार और जोडों के दर्द संबंदी समस्य हैं उत्पन हो सकती हैं बादी वाली तथा तली हुई चीजों का सेवन आपको करने से बचना होगा वर्तमान परस्तितियों की वज़े से अपना ध्यान आप अवश्य रखें दोस्तो साथिसाथ यह समय गरदन और पीट से संबंदित दर्द परिसान कर सकता है योगा तथा वैयाम के लिए भी आप कुछ समय आवश्य निकालें आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा